सलाम अलेकुम दोस्तों गुड मॉर्निंग यह सुबा हो गई और मैं टैरिस पे आई हूं मॉर्निंग वाक के लिए देख सकते हैं आपको मैं अभी यहां का विव दिखाती हूं कितना अच्छा लग रहा है सुबा सुबा हर तरफ हरी आली हरी आली है बारिस के बाद सुबा क कहा जाता है और आगे 10-10 मिनट की रास्ते पर स्टेशन भी है सुबा के आठ बज रहे हैं और आठ बजे की आपको मैं भी दिखा रही हूं उपर से कि कुछ ऐसा है सन्नाटा है एकदम अभी अभी सब धीरे धीरे अपने अपने काम पर आफिस निकल रहे हैं जा रहे हैं त अब मेरा भी काम चालू होता ही देखी नीचे आगे हैं तला सो रहे हैं इनको उठा रही हूं मैं तो यह में चाय बना रही हूं चाय चड़ा रही हूं यह आप देख सकते हैं हमारी चाय बन रही है और दूसरी तरफ मेने छोले उबलने के लिए रख दिये हैं तो एक मुझे मैं पर्दा पकड़ी रहती हूं, तक यह अच्छे क्लीन हो सके हृज़ा Misakiya देखिए मैं चाइ ले कर आ रहा है। हमारी चाइए मन दें बन गई है।यर मैं तलहा के पापा मैं तलहा कई और पापा। चाइए देखिंगे deepest तलहा चाई पिर हैं अबुस्ट अब ये तलहा मदर्से के लिए रेडी हो रहे हैं अर्ब दी के लिए ये देख सकते हैं ये आप लोग से अलगोति आप मिशस्टे वातर 550 यह एंट ले और जा रहे हैं यह मैंने कडाई में ओल डाली, प्याज डाल करके अपने मसाले भूनी और इसके में अपनी उबली मतर डाल रही हूं और नास्ती में आज हम आरे छोले बन रहे हैं, जिसको यह मुंबई में रगड़ा भी कहते हैं तो आज नास्ती के लिए मैंने छोले बनाई लेट भी बहुत हो रहा था तो ये तलहा आ गए हैं मदर्शे से वापस सलाम करके अंदर आ रहे हैं और अब मैं जाड़ू लगा रही हूं तलहा गए बातरूम में नहाने के लिए उनको स्कूल जाना है तो मैं जाड़ू लगा रही हूं छोटे से घर में रात में इतना साला फैल जाता है कि उसको सुबा समेटने में अपनी जगा पे चीजे रखने में इतना टाइम जाता है कि जाड़ू लगाने में लेट हो जाता है हजबन सौब पे जा चुके हैं और तलहा को मुझे स्कूल लेके जाना है तो इसलिए मेरे जाड़ू पोचा लगा जल्दी इल्दी कर रही हूँ और ये रही मेरी चेर ये यहीं पर रहती है इस पर मैं बटनी तब मुझा रहा है जाड़ू लग गई है अब ये में पोचा लगा रही हूँ सुबा बहुत जल्दी इल्दी करना पड़ता है सुबा की मेरी मॉर्णिंग रूटीन बहुत बीजी रहती है अगर एक हाउस वाइफ है演 तो आप समस्राइश सकती है सारी हास वाइफों की रूटीन बहुत बीजी होती है सुबह की जल्दी जल्दी काम हमको निप्टाने रहते हैं। उसके बाद बच्चों को स्कूल छोडना और पिर सारे काम रहते हूं तो सुबह जो भी काम करना उसको जल्दी-जल्दी करना पढ़ता है. तो आप देख सकते हैं मेरा पोच्छा लग रहा है और पोच्छा लग जाएगा तो मुझे तलह को तयार करना है मैं तलह को टाई बांद रही हूं और तलह मुझसे बाते करते हैं हम दुने तयार होते होते हैं ऐसी बाते करते रहते हैं तलह की मैं कंगी कर ली हूं यह कंगी करवा रहे हैं तलह मुझसे बाल बनवा रहे हैं अपने फिर अभी में इनको पाउडर लगाऊंगे बस ये रेडी हो गए तलहा है की मेकप कर दी हो क्या मैं बोल दी हूं हां में मेकप भी कर दी हूं लेट हो रहा है जल्दी करो अब हम लोग को स्कूल के लिए निकलना है ये तलहा अपना रेंगोट पह दिखाती हूं कि बारिस में कैसे बच्चे स्कूल जा रहे हैं ये देखिए बाहर कभी हूं सब बच्चे स्कूल जा रहे हैं बारिस बहुत तेज हो रही है बारिस कितनी भी हो मुंबई किये काबिले तारिफ है मुंबई स्टेज में कि बारिस हो या चाहे जितनी बारिस हो आफिस जाना है काम पे जाना है स्कूल जाना है तो जाना ही है इससे जो है कोई फरक नहीं पड़ता है बारिस में भी उसी तरह स्कूल जाते हैं काम पे जाते हैं जिस तरह आम दिनों में जाते हैं तो ये तल्हा जा रहे हैं और सारे और बड़े बच्चे वापस आ रहे हैं तल्ह मुझे रुक के कह रहे हैं ममा जल्दी आओ लेट हो रहा है मैं वीडियो बना रही हूं तो थोड़ा दीरे-दीरे चल रही हूं और आगे देखेंगे कि सब बच्चे कैसे वापस आ रहे हैं च्छतरी लगाए हूए अब मैं तल्ह को छोड़ के घर वापस आ रही हूं और मैं अच्छा खासा भीग चुकी हूँ, बारिस बहुत तेज हुई है, अभी तो थोड़ा सिलो हो गई है, तो मैं पूरी भीग चुकी थी, ये देखिए मेरा बुर्खा पूरा भीगा हुआ है, अब मैं घर आ गई हूँ, ये देखिए कुछ घर का मेरा वीव, मेरा सारा क हो गया है, और इस तरह मेरी बीजी मॉर्निंग रूटीन आपने देखा, और आगे मैं आपको अपने अगले वीडियो में बताऊंगी, मेरा आगे का डेली रूटीन क्या होगा, आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होईगी, तो मेरे चैनल को सस्क्राइब, और वीडियो को लाइक करें और डेल सारा प्यार दें कामेंट करें।